हे, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है twenty fourth of July 2023 and आज के सेशन में हम लोग Saturday as well as Monday, आज twenty second and twenty fourth July का एक साथ डिस्कशन करने वाले हैं आज के सेशन में। So let's proceed. This PDF will be pinned in the description session below, right? वहां पे एक लिंक दिया हुआ रहेगा जहां पर जाकर आप इस पीडीएफ को डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हैं। सबसे पहला न्यूज हम लोग Assam Tribune के एडिटोरियल सेक्शन से देखेंगे। Road infrastructure in north east के रिलेटेड एक बहुत बड़ा आर्टिकल आया है, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। देखो क्या है, बताया गया है that government of India undoubtedly उन्होंने इनिशिएट किया बहुत सारे नेशनल हाईवे के प्रोजेक्ट्स को north east region of India में, जिसके कारण बहुत सारे स्टैटिस्टिक्स में हमको चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो हर एक स्टैटिस्टिक्स के बारे में चर्चा करेंगे, चर्चा करेंगे that in road infrastructure जो हमारे ओवरऑल नॉर्थ ईस्ट में बन रहा है, इससे हमारे को क्या-क्या फायदा होने वाला है और क्या-क्या ऑफ कोर्स नुकसान है। तो चलिए देखते हैं। बोला जा रहा है that they are expected to enhance the internal connectivity as well as growth of state economy undoubtedly throughout the north eastern region. अगर देख लीजिएगा सबसे कमी जो थी ना वो थी कनेक्टिविटी की, राइट। तो अभी क्योंकि ये बहुत सारे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट चल रहा है, तो अनडाउटेडली एक रीजन को दूसरे रीजन से कनेक्ट करने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा किया जाएगा हमारे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के द्वारा, और इससे लॉजिस्टिकल स्पेस भी काफी ज्यादा इन्हांस होगा। कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी तो इन्हांस होगी ही हर रीजन में, बट ओवरऑल दे रीजन का ओवर पूरे रीजन का लैंडस्केप, क्योंकि देखो अगर आप रोड बना रहे हो ना तो सिंपली आप रोड नहीं कंस्ट्रक्ट कर रहे हो। जैसे अगर आप नेशनल हाईवेज भी देखे होंगे तो आप देखोगे दैट आजू बाजू वाले रीजन में खेत है, right, that is farmland है। तो फार्मलैंड के क्या लेवल में होता है नेशनल हाईवेज? नो ना, थोड़ा आप देख लीजिएगा फार्मलैंड का जो लेवल होता है ना वो नीचे होता है और नेशनल हाईवेज का लेवल थोड़ा ऊपर होता है, होता है ना। मतलब अगर ऐसे ही बहुत सारे नेशनल हाईवेज प्रोजेक्ट्स चलेंगे, जो कि अभी हम लोग डेटा भी डिस्कस करेंगे, तो इससे क्या हम बोल सकते हैं that overall north eastern region के लैंडस्केप में भी हल्का फुल्का चेंज आ रहा है? Yes absolutely. यही नहीं, इससे जो है ना कहीं ना कहीं स्पेशल जो इकोनॉमी है, मतलब ओवरऑल नॉर्थ ईस्ट का जो इकोनॉमी था, था एग्रीकल्चरल बेस्ड इकोनॉमी, उससे कहीं ना कहीं हमें धीरे धीरे ट्रांजिशन देखने को मिलेगा into manufacturing as well as service based economy, right. क्योंकि ऑफ कोर्स देखो ना, पहले क्या था, रोड कनेक्टिविटी नहीं था, मतलब एक रीजन दूसरे रीजन से कनेक्टेड नहीं था, बट अभी क्योंकि एक रीजन दूसरे रीजन से प्रॉपर वे में कनेक्टेड हो जाएगा, इससे क्या हम बोल सकते हैं दैट एक रीजन से दूसरे रीजन के बीच की जो इकोनॉमी है बहुत ज्यादा फास्ट मूव करेगी। Yes absolutely. यही नहीं, इससे अनडाउटेडली डिस्टेंस तो दो रीजन में घटेगा ही, बट पॉसिबिलिटीज भी हमें इकोनॉमिक मटेरियलिटी में हमें इनहांस देखने को मिलेगा। से फॉर एग्जांपल सोचो एक ऐसा रीजन था असम का, राइट, या फिर कोई भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में जहां पर हम कुछ कॉटेज इंडस्ट्रीज है, जैसे बैम्बू इंडस्ट्रीज थी, बट वो बैम्बू इस लोकल रीजन में ही सिर्फ बिकती थी, बट क्योंकि अभी इसके आजू बाजू वाले रीजन से एक रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर कनेक्टिविटी है, तो ऑफ कोर्स ये बैम्बू वाले प्रोडक्ट जो है इस रोड के इंफ्रास्ट्रक्चर से आराम से आपको गुवाहाटी में भी लाया जा रहा है, जिससे इसमें गुवाहाटी में भी ऑफ कोर्स इंप्रूवमेंट हो रहा है। गुवाहाटी ही क्यों, कोई भी रीजनल कैपिटल में आप मान लो ना, वहां पे अगर लाकर इंप्रूवमेंट अगर बिकने लग जाए तो अनडाउटेडली ये जो लोग कॉटेज इंडस्ट्रीज में जो पहले, अ, डायरेक्टली एसोसिएटेड थे, तो उनकी क्या आमदनी में वृद्धि होगी? That is, will they earn more income? Yes, absolutely, they will income, uh, more income, right? In fact, Union Ministry of Road Transport and Highways के डेटा के अनु-, अनुसार बताया जाता है 2015 से 2019 के बीच में, ध्यान से दीजिएगा ये डेटा, 2015 से 2019 के बीच में जो नॉर्थ ईस्ट में जो, uh, square kilo, I mean like, uh, road के किलोमीटर जो इंक्रीज हुए हैं वो पहले क्या था, 2014 में था ये 4.8 लाख, 81 लाख स्क्वायर किलोमीटर, वही 2019 में ये बढ़ के कितना हो गया 6.38 लाख स्क्वायर किलोमीटर, जिसमें आसाम में 62% हमें इंक्रीज देखने को मिला है, अरुणाचल प्रदेश में हमें 9% इंक्रीज देखने को मिला है, of course due to undulation, uh, undulating topographies in Arunachal Pradesh. At the same time, at the same time अगर सिक्किम में देख लीजिएगा, ये जो शेयर है ना टोटल रोड्स का वो बहुत ही कम है। यही नहीं, अब आ जाता है इस सेक्शन में जहां पे हम लोग बात करेंगे दैट ये जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर इतनी बन रही है इसकी फायदा क्या है और इसका नुकसान क्या है। तो देखो, फायदा तो हम लोगों ने ऐसे तो देखा ही फायदा बहुत ज्यादा है, बट वही चीज पता है दैट अनडाउटेडली रोड्स अगर क्रिएट होंगी तो there is a, there are prospects that future में इंडस्ट्रीज भी सेटअप हो सकती है, पहला बात। दूसरा, कॉटेज इंडस्ट्री, कॉटेज इंडस्ट्रीज का भी ग्रोथ, जैसे मैंने बोलता ना, जैसे छोटा मोटा इंडस्ट्रीज जो क्या फैमिली के द्वारा ही बनाया जाता है उन्हीं को कॉटेज इंडस्ट्रीज कहते हैं। जैसे आप सोचो कोई, आ, जैसे असमीज गामोसा, राइट, तो उसका अगर कोई चार पांच फैमिली मिलकर बना रही है तो that is also cottage industry. वहीं पर बैम्बू के प्रोडक्ट्स अगर आप बना रहे हो that is also cottage industries, right. वैसे ही ऑफकोर्स क्या हम बोल सकते हैं दैट ये एक्ट ईस्ट पॉलिसी को बूस्ट करेगा, क्योंकि एक्ट ईस्ट पॉलिसी मतलब क्या, हमारा साउथ ईस्ट एशिया से हमारा कनेक्टिविटी, साउथ ईस्ट एशिया से कनेक्टिविटी करोगे तो करोगे कहां से, नॉर्थ ईस्ट से ही तो करना पड़ेगा भैया, right. So eventually north east की डेवलपमेंट जो है हमारे एक्ट ईस्ट पॉलिसी जो है उसको भी इनहांस करना है। यही नहीं, मेन स्ट्रीम करेगा ट्राइबल पॉपुलेटेड रीजन को, क्योंकि आपको पता है नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारे ट्राइबल रीजन है which are still not connected to the mainstream region. So क्योंकि रोड कनेक्टिविटी होगी तो क्या हम बोल सकते हैं दैट उनको भी मेन स्ट्रीम में लाया जाएगा? Yes absolutely. यही नहीं, इससे स्केल अप भी होगा अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी, जो क्या ऑफ कोर्स एक अनटैप्ड पोटेंशियल है नॉर्थ ईस्ट का। बट इसके साथ साथ कुछ कुछ आप लिमिटेशंस भी बोल सकते हो, दैट इज डिसएडवांटेजेस भी बोल सकते हो। ना लिमिटेशंस की अगर बात करें, डिसएडवांटेजेस के बाद, बाद लिमिटेशंस की अगर बात करें, देखो ये सब तो हम लोगों ने अच्छी अच्छी चीजें बोला, but is it possible that ये सारी अच्छी अच्छी चीजें पॉसिबल है?
हमारी टोपोग्राफी को हमको देखना पड़ेगा दैट एक लेवल के बाद क्या हम नॉर्थ ईस्ट में बहुत ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर सकते हैं? नहीं, right, due to the fact that undulation topographies है, राइट, नॉर्थ ईस्ट में। यही नहीं, हम इंडस्ट्रीज तो सेटअप करना चाहते हैं, अरे भाई बट इंडस्ट्री सेटअप कौन करेंगे? बड़े बड़े बिजनेसमैन ना, बड़े बड़े बिजनेसमैन आएंगे ही क्यों नॉर्थ ईस्ट में जब नॉर्थ ईस्ट में इंस्टेबिलिटी फैला हुआ है। पहले आप देखो जितने भी सारे रीजनल गवर्नमेंट्स है एट स्टेट्स के, राइट, स्पेसिफिकली सेवन स्टेट्स के, they need to make sure that यहां पर जो भी इंस्टेबिलिटी थोड़ी मोड़ी भी बची हुई है वो जड़ से खत्म हो जाए, आफस्पा नॉर्थ ईस्ट में ना रहे। ऐसा अगर हो गया तो यह सारे बिजनेसमैन आ जाएंगे नॉर्थ ईस्ट में, you know, because north east has a huge potential to explore, right. So हम लोगों ने तो अच्छी अच्छी बातें बोली, बट क्या इसके नेगेटिव बातें भी हैं? जी हाँ, देखते हैं। देखो नेगेटिव इंपैक्ट, जैसे अगर हम लोग रोड कंस्ट्रक्ट करेंगे तो उसके लिए फॉरेस्ट एंड ग्रीनलैंड को तो काटना पड़ेगा ना। कहां पे काटेंगे? वो वाले रीजन में काटेंगे जो क्या इंडिया का one of the major hot spot region में लाई कर रहा है, north east, right. Land acquisition का भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, ये सब भी आप बोल सकते हो, राइट। तो these are the bit of limitations as well. Next next हम लोग Assam Tribune में ही एक हम लोगों ने न्यूज डिस्कस देखा था जहां पे क्लियरली लिखा हुआ था दैट क्लाउड बर्स्ट के कारण अरुणाचल प्रदेश में फ्लड ट्रिगर हुआ है। अरुणाचल प्रदेश में क्लाउड बर्स्ट आया है, उसके कारण अरुणाचल प्रदेश में फ्लड ट्रिगर हुआ है। तो इसको देखते हुए हम लोग आज के सेशन में क्लाउड बर्स्ट को अच्छे से समझते हैं। क्लाउड बर्स्ट एक ऐसा टॉपिक है जो क्या अगर आप 2023 में जो प्रीलिम्स APSC का हुआ था उसमें भी देख लीजिएगा, ये क्वेश्चन सीधा पूछा गया था क्लाउड बर्स्ट के रिलेटेड, राइट। तो हम लोग समझते हैं दैट क्लाउड बर्स्ट होता तो होता क्या है, राइट। अच्छे से समझते हैं, ज्योग्राफी का एक टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही मजेदार टॉपिक है, समझते हैं। देखो क्लाउड बर्स्ट मतलब क्या है? क्लाउड का फट जाना, नाम से ही पता चल रहा है। अब क्लाउड का फट जाना, अरे नॉर्मल तो क्लाउड फटता ही है, उससे बारिश तो होती है। तो क्या क्लाउड बर्स्ट और बारिश सेम है? नहीं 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 नहीं, क्लाउड बर्स्ट और बारिश सेम नहीं है। क्लाउड बर्स्ट एक अलग फिनोमिना है और नॉर्मल रेनफॉल अगर देख लोगे ये अलग फिनोमिना है, राइट। क्लाउड बर्स्ट क्या होता है ना, क्लाउड बर्स्ट लोकलाइज्ड होता है, एक ही पर्टिकुलर रीजन में बहुत ज्यादा जब बारिश हो जाती है। देख लो ये डायग्राम, राइट, यहां पे देखो आपने, राइट, यहां पे देख लो पूरा काले काले बादल है ना, बट बारिश कहां पे हो रही है ध्यान से देखो, सिर्फ ये वाले पोर्शन में देख रहे हो, हो रही है ना। इसका मतलब क्या, ये जो बादल का जो सबसे ज्यादा जो बारिश हो रही है वो एक छोटा सा एरिया में झमाझम पूरा, देखो आजू बाजू कहीं पर बारिश देख गिर रहा है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं क्योंकि this is real picture, right. So but majority of बारिश जो है एक ही रीजन में गिर रही है। अब आप खुद सोचिए ना, इतना घना बादल, काला काला बादल है ना, प्रोबेबली ये क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स होंगे शायद, है ना। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड, इतने ज्यादा बादल और एक ही छोटा रीजन में अगर इतना ज्यादा पानी हो जाए तो आप खुद सोचिए क्या वहां पे हद से ज्यादा बारिश होने से वहां पे फ्लड आने की संभावना है? Yes, absolutely. तो एस, इस टाइप के सिचुएशंस कभी भी अगर होगी तो दैट इज अ सिचुएशन जहां पे हम लोग क्लाउड बर्स्ट हम लोग इसको बोल सकते हैं। बट इसके कुछ कुछ क्राइटेरियाज भी हैं, जैसे अगर स्पेसिफिकली इसका अगर डेफिनेशन देखें तो क्या हम बोल सकते हैं दैट एक कोई कभी अगर कोई भी पर्टिकुलर रीजन में रेनफॉल अगर 10 सेंटीमीटर या फिर 10 सेंटीमीटर से ज्यादा हो जाए एक घंटे के बीच में, कुछ जो दिन लग जाते हैं उस 4 5 6 7 दिन अगर उसमें भी बहुत ज्यादा बारिश हो जाती है, बट मैं बोल रहा हूं दैट एक घंटे के बीच में, है ना, इन एन आवर अगर 10 सेंटीमीटर या फिर 10 सेंटीमीटर से ज्यादा रेनफॉल हो गया, and that too within an area which is 10 by 10 kilometre के रेंज के भीतर अगर हो गया ना, then it might lead to cloud burst in that region. But ध्यान दीजिएगा, cloud burst can not be equated to normal rainfall any particular region. और भी अगर स्पेसिफिकली डेफिनेशंस अगर हम क्लाउड बर्स्ट के बारे में बात करें तो देखो, क्लाउड बर्स्ट होता कब है? जब ड्रेंच्ड क्लाउड्स, ड्रेंच्ड क्लाउड्स, देखो अगर आप <laughs> APSC का क्वेश्चन देखोगे यही वाला वर्ड, क्लियरली यही वाला वर्ड था, drenched cloud, right. So drenched cloud मतलब वो क्लाउड जहां जिसमें बहुत हद से ज्यादा मॉइस्चर हो, उसको ड्रेंच्ड क्लाउड्स बोलते हैं। अब हद से ज्यादा मॉइस्चर है तो गिर जाना चाहिए ना in the form of rainfall, but वो गिरती नहीं है, राइट, गिरती नहीं है। वही बोला गया क्लाउड बर्स्ट हैपन जब ड्रेंच्ड क्लाउड, मतलब हद से ज्यादा जब क्लाउड में बहुत ज्यादा पानी है बट तभी भी रेनफॉल अगर नहीं हो, drenched clouds are not able to cause rain. क्यों? What is the reason? Because of the rising movement of the external hot current of the air. Actually में देखो क्या है ना, दैट इस वाले सिचुएशन में ड्रेंच्ड क्लाउड्स है, दैट इज क्लाउड्स में पानी तो है, मॉइस्चर तो है, ये गिरना तो चाह रही है, बट नीचे से क्या हो रहा है, नीचे से जो है ना हॉट एयर जो है ऊपर जा रहा है, कन्वेक्शन मैकेनिज्म हो रहा है, ठीक है। अब कन्वेक्शन मैकेनिज्म होने के कारण क्या हो रहा है, वो पानी गिरना तो चाह रहा है बट उसको गिरने नहीं दे रहा है, राइट। तो मतलब नीचे से हॉट एयर ऊपर जा रहा है, उसके कारण क्या हो रहा है दैट अनडाउटली ये जो ड्रेंच्ड क्लाउड्स थे वो उसमें पानी नहीं हो रहा है, रादर देन फॉलिंग डाउन, गिर तो जाना चाहिए था ना, बट गिरता नहीं है। रादर देन फॉलिंग डाउन क्या होता है, इसी में जो वाटर के ड्रॉपलेट्स हैं, अब सोचो ना नीचे से कन्वेक्शन होगा, नीचे से जो कन्वेक्शन होगा ये एक ऐसा रीजन में प्रोबेबली हो रहा होगा जहां पे मॉइस्चर की भी कमी नहीं होगी, मॉइस्चर ऊपर जाएगा तो कंटिन्यूअसली वो तो कंडेंसेशन करता रहेगा, मतलब देखो बारिश तो हो नहीं रहा है बट ऊपर में बादल की संख्या जो है, बादल का जो क्लाउडनेस है वो बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है। देख लो बादल पहले छोटा था फिर बढ़ गया, है ना। तो बारिश नहीं हो रही है, बट क्या हो रहा है, बट रेन का जो ड्रॉप है उसका साइज धीरे धीरे बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, रेन का ड्रॉप साइज बढ़ रहा है। मतलब वो अभी भी आसमान में ही फ्लोट कर रहा है एंड उसका साइज भी जो है बढ़े जा रहा है। The rain drops gets larger in dimension and forced up because of the air current, वो hot air current from the below. And क्योंकि उस रीजन में रिलेटिव ह्यूमिडिटी और क्लाउड कवर बहुत ज्यादा है, it is a maximum level with low temperature and slow winds, because of which huge mass of clouds may get condensed at a very rapid rate. और इसी के कारण there might, it might result, it is not always that सब समय रेनफॉल हो, but yes there are possibilities that there might happen rainfall. And क्योंकि नीचे से हॉट एयर भी जा रहा है तो ऑफकोर्स उस रीजन का टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर अगर बढ़ रहा है तो capacity of the air to hold the moisture that also increases, है ना। इसके कारण क्या हो रहा है दैट ये जो बादल है ना इसका साइज देख रहे जा रहा बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है, देख लो साइज अगर बढ़े जा रहा है तो एक तो ऐसा समय आएगा ना जब ये जितना भी हॉट एयर नीचे से ऊपर बह रहा है या तो उसका इंटेंसिटी घट जाएगा या फिर वो रोक नहीं पाएगा गिरता हुआ पानी को, और जब नहीं रोक पाएगा तब एक्सेसिव वे में एक ही पर्टिकुलर जगह में जब बारिश एक्सेसिव वे में हो जाती है then it results in cloud burst. Now सवाल ये होता है दैट क्या क्लाउड बर्स्ट कॉमन है? नहीं, क्लाउड बर्स्ट कॉमन नहीं है, सब समय ये क्लाउड बर्स्ट नहीं होता। क्लाउड बर्स्ट के लिए भी कुछ कुछ क्राइटेरियाज है, और that is अगर मैं बोलूं तो cloud burst are not uncommon event, particularly ये जो होता है ना मॉनसून मंथ्स के दौरान होता है, पर्टिकुलरली ये मॉनसून मंथ के दौरान होता है। And most of these cloud burst जो क्या होते हैं वो हिमालयन स्टेट में होते हैं, जहां पर लोकल वहां की टोपोग्राफी ही वैसी है। जैसे सोचो अगर ओरोग्राफिक विंड्स अगर बह रही है, राइट, पहाड़ है ऐसे करके, तो ऑफकोर्स ओरोग्राफिक विंड्स ऑटोमेटिकली ऐसे बह जाएगी ना, राइट राइट। तो एक तो ये क्राइटेरिया हो गया, राइट, that वहां की टोपोग्राफी ही वैसी है, विंड सिस्टम ही ऐसी हो जहां पर you know नीचे से ऊपर की तरफ विंड शीयर हमें देखने को मिले, राइट, एक ये भी हो सकता है। और temperature gradient, right, temperature gradient भी ऐसा हो जिसके कारण प्रेशर ग्रेडियंट चेंज हो और प्रेशर ग्रेडियंट के कारण जो है विंड जो है नीचे से ऊपर मूव करे। सो, ये लोकल फैक्टर्स बहुत सारे हो सकते हैं जिसके कारण हम देख सकते हैं cloud burst happening in any particular region. ना सवाल ये होता है दैट क्या, क्या हम फॉरकास्ट कर सकते हैं क्लाउड बर्स्ट को? तो उसका आंसर है नहीं, उसको फॉरकास्ट नहीं किया जा सकता। देखो आईएमडी, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है ना, वो रेनफॉल के इवेंट्स को तो फॉरकास्ट करती है, बट वो क्लियरली ये नहीं बोलती है दैट कितना अमाउंट ऑफ पानी गिरेगा। वो जरूर बोल देगा दैट हाँ वहां पे बारिश होगी, राइट, बट कितना बारिश होगी वो कैसे बोल देगा भाई, है ना। तो वही लिखा हुआ है that that it do not have the capability to predict how much rain will happen, but warning जरूर देता है, है ना। इसलिए समझने की कोशिश करना, अभी तक आज तक ऐसा कोई भी फोरकास्ट में ये नहीं बोला जा सकता दैट हाँ भाई, अ, क्लाउड बर्स्ट होगा, it is not possible, right. Anyways, आता है नेक्स्ट न्यूज में गाइस, ये द हिंदू से लिया गया है, पैनल ऑफ वाइस चेयरपर्सन, क्योंकि पहली बार for the first time Rajya Sabha की हिस्ट्री में वुमेन का जो रिप्रेजेंटेशन है वो इक्वल है in the panel of vice chairperson, right. So ये नॉमिनेशन किया गया चार वुमेन पार्लियामेंटेरियंस का, जो कि ऑफ कोर्स ये जो पैनल ऑफ वाइस चेयरपर्सन है उसमें आठ मेंबर्स होते हैं, उसमें चार मेंबर्स तो वुमेन ही हैं, तो इक्वल रिप्रेजेंटेशन ही ना मिला। इसमें एस फांगयोंग कोन्याक, जो क्या नागालैंड से of course member of Rajya Sabha है, so she is the first woman, ध्यान दीजिएगा, she is the first woman to be elected as a member of Rajya Sabha from Nagaland, ठीक है। और साथ ही साथ she has become second woman, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट का अफेयर्स हम लोग को थोड़ा मुझे फोकस रखना पड़ता है, इसीलिए she is the second woman from the state to be elected in either house of the parliament और the state assembly. Next, India has three to five years China plus one window. ये क्या बोल रहा हूं मैं, डिस्कस करता हूं। पहली बात तो ये न्यूज क्या था, वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट ने बोला था इंडिया का जो रेजिलियंस है ना, और काफी ज्यादा मतलब पोस्ट कोविड सिनारियो के में इसमें काफी स्ट्रॉन्गर हम जो है बाउंस बैक करके आए हैं, राइट। तो इसीलिए इंडिया के पास तीन से पांच साल है चाइना प्लस वन विंडो के लिए ना। पहले तो समझते हैं China plus one window opportunity है क्या, चाइना प्लस वन अपॉर्चुनिटी या फिर चाइना प्लस वन विंडो। देखो, दुनिया भर की जो कंपनीज है ना, वो कहीं ना कहीं एक ऑल्टरनेटिव मैन्युफैक्चरिंग साइट खोज रही है जिससे वो अपनी सप्लाई चेन को डाइवर्सिफाई कर सके, क्योंकि अगर आप मेजर कंपनीज देख लोगे दुनिया भर में, कहीं ना कहीं रिलायंस चाइना के ऊपर बहुत ज्यादा है। इसीलिए companies are seeking alternative manufacturing sites जिससे वो अपने सप्लाई चेन को डाइवर्सिफाई कर सके, है ना। और इंडिया के पास तीन से पांच साल का विंडो अभी भी बाकी है, क्योंकि अगर इंडिया ने तीन से पांच साल में ऐसा सप्लाई चेन दुनिया के कंपनीज को प्रोवाइड कर दिया तो दुनिया हमारे पास शिफ्ट कर जाएगी, है ना। अदरवाइज दुनिया शायद कोई दूसरा ऑल्टरनेटिव भी देख सकती है। इसीलिए बोला गया India has three to five year China plus one window, जिससे कि हम इस अपॉर्चुनिटी जो कि हमें दिख रहा है अभी उसको कैपिटलाइज आराम से कर सकते हैं। तो इंडिया का अगर एडवांटेज देख लीजिएगा, अनडाउटेडली एक सिग्निफिकेंट परसेंटेज ऑफ जीडीपी जो इंडिया का वो लोकल प्रोडक्शन से ही आता है, जो क्या कुशन करता है of course the impact of global economic slow down, है ना। इसलिए कुछ कुछ सजेशंस ये दिया गया है इस आर्टिकल में, जैसे बोला गया था प्राइवेट कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो है ना वो सपोर्ट करना चाहिए ग्लोबल एफर्ट को फॉर एस्टिमेटिंग द डेवलप्ड नेशन, है ना, माने डेवलपिंग नेशन, मतलब बोला गया सिंपली, एक मिनट, प्राइवेट कैपिटल इन्वेस्टमेंट है ना, उसको सपोर्ट करना चाहिए ग्लोबल एफर्ट को। मतलब प्राइवेट कैपिटल से भी इन्वेस्टमेंट, प्राइवेट कंपनीज में से भी इन्वेस्टमेंट आना चाहिए, जिससे दुनिया का जो एफर्ट है for the developing nations of that developing nations आने वाले समय में एक ट्रिलियन, अ, यूएस डॉलर का नीड होगा for the transition to green, uh, belt transition, तो वो चीज हमको करना चाहिए। और साथ ही साथ इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा हमें कंसेशनल कैपिटल का, है ना, जैसे सस्ते दामों में, जैसे होता नहीं है, जैसे वर्ल्ड बैंक ले लो, राइट, ए आई आई बी ले लो, राइट, तो वहां से कभी भी अगर आप लोन ले लोगे, है ना, तो वो सस्ते दामों में यूजुअली मिलता है, राइट। तो वही सस्ते दामों का जो है कहीं ना कहीं, अ, ऑल्टरनेटिव्स हमें खोजना पड़ेगा, या फिर देखना पड़ेगा दैट अगर कोई फिलान्थ्रोपिक कैपिटल अगर आ जाए, मतलब होता नहीं है दान प्रदान, तो उस टाइप से अगर कैपिटल आ जाए तो भी ऑफ कोर्स, अ, बहुत अच्छा हो सकता है एंड डेवलपिंग कंट्रीज के लिए काफी ज्यादा मददगार भी साबित होने वाला है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे नाटो समिट के बारे में, जो कि रिसेंटली कंडक्ट हुआ था। अब ये नाटो क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम लोग नॉर्थ अटलांटिक अलायंस भी बोलते हैं। सो नाटो, नाटो के बारे में ही हम लोग यहां पर देख रहे हैं। नाटो को नॉर्थ अटलांटिक अलायंस भी बोला जाता है एंड इसको फाउंड किया गया था 1949 में, जिसका हेडक्वार्टर है बेल्जियम इन ब्रुसेल्स। यह एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, ध्यान देना, इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस, जिसमें ये मैप में जितने सारे कंट्रीज देख रहे हो from Europe and North America, ये सारे कंट्रीज इसके पार्ट है, राइट। एंड ये जो है ना बिटवीन, uh, अराउंड 29 इसमें यूरोपियन और दो नॉर्थ अमेरिकन स्टेट है, जो कि आपको दिख रहा है यूएसए और चाइना, और बाकी तो उधर सारे यूरोपियन स्टेट्स। नाउ इसके फाउंडिंग मेंबर्स कौन थे? देखो नाटो के बारे में भी डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, that is why हम लोग कुछ छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। फाउंडिंग मेंबर में था Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, Portugal, United Kingdom, United States. देखो ये मैं किस लिए बोल रहा हूं, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आ ही सकता है दैट बताओ, चार ऑप्शन दे देगा, बताओ which of the following is not a founding member, right, और उसमें दे देगा नॉर्वे। भैया रिसेंटली ही तो इन लोगों ने ज्वाइन किया है, ये कहां से फाउंडिंग मेंबर हो गए भाई? समझ रहे हो ना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, राइट, वैसे ही पढ़ना। एनीवेज, नाटो का जो है ना एक आर्टिकल है, आर्टिकल 5 जिसको कहते हैं, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आर्टिकल 5 सिर्फ दुनिया में एक ही बार ट्रिगर हुआ ये पोस्ट 2011 का जो टेररिस्ट अटैक हुआ था ना, तभी बेसिकली हमें सॉरी 9/11 टेररिस्ट अटैक, माफ करना है ना, हाँ। सो ये की provision of the NATO treaty जो क्या बोलता है, attack on one member is attack on all the members. एक मेंबर पे अटैक को माना जाएगा पूरे मेंबर्स पे attack. In fact it has been invoked only once after the 9/11 terrorist attack in the United States. However, however NATO का जो प्रोटेक्शन है does not extend to the members of civil war of और या फिर इंटर, मतलब अगर सिविल वॉर हो उसमें नाटो नहीं काम करेगी, अगर कूप हो मिलिट्री कूप उसमें नाटो नहीं जाएगी, है ना।
मतलब अगर झगड़ा वगड़ा हो ना तो नाटो का ये आर्टिकल 5 एक्टिवेट हो जाएगा, समझ लो बात। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे इन्वेस्ट इंडिया, है ना। इन्वेस्ट इंडिया क्यों न्यूज में था? क्योंकि, अ, मिसेस, अ, मिस, अ, निवृत्ति राय, इनको अपॉइंट किया गया as a managing director and CEO of Invest India, है ना। सो, ये इसको इन्वेस्ट इंडिया को एस्टेब्लिश किया गया था 2009 में, ठीक है। इन्वेस्ट इंडिया को एस्टेब्लिश किया गया था 2009 में। यह एक नॉन फॉर प्रॉफिट वेंचर है under the department of promotion of industry and internal trade, जो कि ministry of commerce and industry के अंडर आती है। ये सर्व करती है as a national investment promotion and facilitating agency, जो क्या टारगेट करती है स्पेसिफिक सेक्टर को और फॉस्टर करती है पार्टनरशिप, जिससे सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट इंडिया में कैसे लाया जा सके, राइट। तो उन्हीं का, अ, मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ नियुक्त किया गया है मिस, अ, निवृत्ति राय को, राइट। एनीवेज, फोर्टिफाइड फूड्स के बारे में हम लोग यहाँ पे आज के सेशन में चर्चा करेंगे, राइट। आ, क्योंकि इंडियन इंडस्ट्रीज जो है वो एम कर रही है दैट एक सेपरेट ब्रांडिंग ही प्रोवाइड किया जाए टू बायो फोर्टिफाइड फूड्स। जैसे हम लोग ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स को एक सेपरेट ब्रांडिंग प्रोवाइड करते हैं ना, है ना, तो वैसे ही बायो फोर्टिफाइड फूड के लिए भी एक सेपरेट ब्रांडिंग के बारे में बोला जा रहा है। तो बायो फोर्टिफिकेशन हम समझते हैं दैट ये होता क्या है। देखो, बायो फोर्टिफिकेशन एक प्रोसेस है जो क्या कोई भी, आ, कोई भी जैसे चावल या फिर गेहूं या फिर कोई भी चीज का जो कि आप खा रहे हो उसका न्यूट्रिशनल कंटेंट को बढ़ा देगी, समझ लो बात। तो वही चीज बोला गया, ये एक ऐसा प्रोसेस है जो कि इनहांस करती है nutritional content of the crops by increasing the levels of vitamins या फिर मिनरल्स जो कि उस क्रॉप पे हमको चाहिए, राइट। सो जैसे देखो ये जो है चावल है, राइट, ये एक व्हाइट कलर का चावल दिख रहा है, यहाँ पे आपको एक येलो कलर का चावल दिख रहा है, राइट। तो येलो कलर में कुछ मिनरल्स एंड विटामिन्स ज्यादा इंक्लूड किया गया है, राइट। तो इससे क्या होगा, आप नॉर्मल ये भी चावल खा रहे थे, ये भी चावल, बट इसको चा-, इस चावल को अगर खाओगे आपके शरीर पे ज्यादा न्यूट्रिएंट्स घुसेगा, समझ रहे हो बात। तो उसी को हम लोग बायोफोर्टिफाइड फूड बोलते हैं। ये एक टारगेटेड अप्रोच होता है जिसके तहत एड्रेस किया जाता है कोई भी रीजन का न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज का, राइट। एंड स्पेसिफिकली वैसे रीजन्स में जहां पर you know या तो अंडर डेवलप्ड पॉपुलेशंस एग्जिस्ट कर रही है इस टाइप से, राइट। तो वहां पर इसके मेन ऑब्जेक्टिव भी वही लिखा हुआ है that it improve the nutritional status of vulnerable population specially in developing countries, जहां पर मैलन्यूट्रिशन या फिर माइक्रो न्यूट्रिएंट अगर डेफिशिएंसीज देख लीजिएगा डेवलपिंग या फिर अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में ये सब बहुत ज्यादा है। तो वहां पर अगर आप नॉर्मल स्टेपल फूड के साथ अगर ये बायोफोर्टिफाइड फूड प्रोवाइड कर रहे हो तो क्या हम बोल सकते हैं दैट उनकी जो, अ, मैलन्यूट्रिशन वाली कंडीशंस है वो घटेगी? यस एब्सोल्युटली, वही तो बोला जा रहा है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे हीट इंडेक्स के बारे में। Heat index was there in news in PIB.
क्यों न्यूज में था? क्योंकि inter, uh, India meteorological department has recently introduced heat index on the experimental basis. So ये इंडेक्स है क्या? इस इंडेक्स को डिजाइन ही ऐसे किया गया है जिससे ये ऑफर कर सके general guidance for the regions in India जहां पर अपेरेंट टेम्परेचर, जिसको हम लोग फील लाइक टेम्परेचर बोलते हैं ना, वो हायर होता है than the normal average temperature of that region. और इसीलिए इसको कलर कोडिंग से हम लोग, अ, you know, अ, दर्शाते हैं। चार कलर कोडिंग है, एक है ग्रीन, एक है येलो, एक है ऑरेंज और एक है रेड, राइट। ग्रीन मतलब यहाँ पे कोई एक्शन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैक्सिमम टेम्परेचर जो है ये नॉर्मल है, राइट। नाउ ये येलो वाला जहां पर देखोगे, येलो वाला जो है ना, यहां पर हीट अलर्ट जो है, यहां पे एक हीट अलर्ट है, that is heat wave conditions at the district level likely to persist for 2 days. मतलब क्योंकि ऑफ कोर्स गर्मियों के दिन में हीट लेवल कोई भी रीजन में बढ़ जाता है ना, बट तो वही है दैट ज्यादा परसिस्ट करने का प्रोबेबिलिटी बढ़ जाता है। Next is severe heat alert, orange में, uh, you know, uh, दर्शाया जाता है। वो क्या बोलता है? बी प्रिपेयर्ड, मतलब severe heat wave conditions for 2 waves तक तो एग्जिस्ट कर ही सकती है, but with varied intensity, that is heat wave is likely to persist for 4 days और मोर तक ये पॉसिबल है, right. Next is red action. Red indication मतलब टेक एक्शन, है ना, टेक एक्शन मतलब सीवियर हीट वेव जो है वो 2 से दिन से ज्यादा तक तो एक्सटेंड कर ही सकती है, सीवियर की मैं बात कर रहा हूं, बट साथ ही साथ टोटल नंबर ऑफ हीट या फिर सीवियर हीट वेव्स जो है it may exceed 6 days. तो ये सब सिचुएशन है हीट इंडेक्स का कलर कोडिंग के साथ साथ। और कलर कोडिंग के साथ तो ये मैंने बोल ही दिया, 4 ये कलर्स है जिसमें green, yellow, orange and red, but साथ ही साथ उसमें भी यही चीज बोला गया green, yellow, orange and red में जो है आ, अगर experimental heat index below 35 degree है तो ग्रीन है, राइट। मतलब और मैंने उसको अलग टर्म्स में भी बतला दिया। Anyways, if experimental heat index is range 36 to 45 degree, 46 to 55 degree, 55 degree से अबव, तो उसको हम लोग रेड के कैटेगराइजेशन में लाएंगे, ठीक है। Next, star C initiative. Star C initiative stands for, star C initiative stands for solar technology and application resource centre. समझ रहे हो, इसी का मतलब है स्टार सी इनिशिएटिव। ये न्यूज में था। तो ये स्टार सी इनिशिएटिव जो है ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसका एम है to boost the solar power ecosystem हमारे वैसे देशों में जो क्या poorest and the poorest of the countries है, राइट। एंड ये इनिशिएटिव रन किया जा रहा है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, साथ ही साथ इसमें पार्टनर कर रही है UNIDO, that is United Nations Industrial Development Organisation, और इंटरनेशनल सोलर अलायंस और UNIDO, that is United Nations Industrial Development Organisation, दोनों एम कर रही है that create कर सके एक strong network of institutional capacities within within these member states, that International Solar Alliance के जो मेंबर स्टेट्स हैं, जिससे इन्हांस किया जा सके quality infrastructure for the uptake of solar energy products and services. और ये प्रोजेक्ट फंड भी किया जा रहा है बाय फ्रांस, एंड प्रोजेक्ट का ओवरऑल एम यही है दैट कैसे सोलर वर्कफोर्स स्टैंडर्डाइज किया जा सके, प्रोडक्ट्स को सेटअप किया जा सके, इंफ्रा, सोलर इंफ्रास्ट्रक्चर को, और रेज किया जा सके awareness to all the policy makers जो कि डेवलपिंग कंट्रीज में है regarding transitioning to solar based green you know power supply. Though this initiative, uh, through this initiative बोला जा रहा है इंडिया कहीं ना कहीं एम कर रही है to enhance the institutional capacity of International Solar Alliance member states, और साथ ही साथ कंट्रीब्यूट करना चाहती है to the development of quality infrastructure, जिससे सोलर एनर्जी अपटेक को बहुत ईजी तरीके से लिया जा सके। वैसे ही इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अगर बारे में बात करें तो इसके बारे में भी देख लेते हैं। ये एक जॉइंट एफर्ट है इंडिया और फ्रांस का, जिसका मेन एम है दैट कैसे एफर्ट्स लगाया जाए जिस against the climate change through the deployment of solar energy solution. Solar energy solution मतलब ग्रीन सॉल्यूशन से कैसे हम लोग क्लाइमेट चेंज से लड़ सके, राइट। और इसको कॉन्सेप्चुअलाइज किया गया था 2015 में जब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 21 को ऑर्गेनाइज किया जा रहा था, राइट, तभी, right. And with the amendment of its framework agreement of 2020, all the member states जो कि यूनाइटेड नेशंस के हैं, दे आर नाउ एलिजिबल, मतलब हर एक यूनाइटेड नेशंस के members are eligible to join the International Solar Alliance, जिसमें जिसका हेडक्वार्टर कहां होने वाला है, इंडिया में। याद रखिएगा, ये एक ऐसा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर इंडिया में है, right. Next, wheat board of India is in news. क्यों? क्योंकि देखो न्यूज किस लिए था, क्योंकि सीरियल्स एक्सपर्ट इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा से उन्होंने प्रपोज किया दैट क्यों ना एस्टेब्लिश किया जाए व्हीट बोर्ड ऑफ इंडिया। हम बहुत चालू है ये लोग, पता क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि अगेन अभी जो रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा था तब पूरा दुनिया जो रिलाई कर रही थी इंडिया के ऊपर, क्योंकि ऑफकोर्स रशिया अगर देख लोगे एक मेजर सप्लायर ऑफ फूड है ना दुनिया को, राइट, बट वो तो कर नहीं रही है, है ना, तो कहीं ना कहीं रिलायंस अल्टीमेटली इंडिया के ऊपर हो गया था। और फ्यूचर में भी दुनिया से प्रेडिक्ट कर रही है दैट इस टाइप के सिचुएशंस आएंगे, इसीलिए ऑस्ट्रेलिया और कनाडा मिलकर रशिया के साथ प्रपोज किया है to form a wheat board of India, right. ये कॉम्प्रिहेंसिव ऑर्गेनाइजेशन होने वाला है जो कि इंश्योर करेगी food and nutritional security through wheat for the growing population, right. So experts were attending two day international, uh, you know milling and, uh, baking technical conference जो क्या गुवाहाटी में कंक्लूड हुआ था रिसेंटली, एंड इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया गया था by wheat products promotion society, जो कि एक 33 year old non profit organisation है।
सवाल होता है that what is the need of this creation of हमारा वीट बोर्ड ऑफ इंडिया। देखो, simply to simply regulate regulatory compliances को सिंप्लीफाई करने के लिए, क्योंकि ये जो बोर्ड बनेगा ना ये कहीं ना कहीं एड्रेस करेगा end to end compliances centre as well as state government का, राइट, जिससे हमारे देश में प्रोडक्शन कहां कहां क्या क्या कैसे कैसे हो रहा है, storage, processing, utilization of wheat किस किस रीजन में कैसे कैसे हो रहा है। साथ ही साथ मॉडर्नाइज करेगी वीट प्रोडक्शन एंड प्रोसेसिंग को। और ये एक्सपर्ट एम्फेसाइज किया गया that the importance of biofortified wheat जो वैरायटीज जो है वो कहीं ना कहीं न्यूट्रिशन नीड को फुलफिल करने के लिए बहुत ही ज्यादा अभी के समय में इंपॉर्टेंट हो गया है। और साथ ही साथ प्रमोट करना है sustainable processing of technology, I mean sustainable processing of wheat based products as well, and for the development of climate resilient wheat varieties and improved milling technologies for higher recovery of milling streams. India, कुछ अगर डेटा हम लोग बात करें, इंडिया में सबसे ज्यादा जो वीट प्रोडक्शन होता है वो उत्तर प्रदेश में होता है, उसके बाद पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, गुजरात, ठीक है। और साथ ही साथ अगर कुछ कुछ फैक्ट्स की बात करें तो yes, India, India is the second largest producer of wheat after China. 13.5% जो दुनिया का टोटल प्रोडक्शन ऑफ वीट होता है ना वो इंडिया में होता है। बट क्या हम लोग एक्सपोर्टर हैं? No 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 no, we are not the largest exporter. Russia is the world's largest exporter of wheat. In fact less than 1% of the world जो वीट का एक्सपोर्ट करता है ना वो इंडिया करता है। मात्र दुनिया में जितने भी एक्सपोर्ट होता है 1% से भी कम वीट का एक्सपोर्ट इंडिया करता है। तो ये कुछ कुछ फैक्ट्स बात है जो कि आपको याद रखनी है। एंड इसी के साथ आज का ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। मिलते हैं आप सबके साथ नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, take care, thank you for listening to the whole video. Thank you very much.